नमस्कार स्टूडेंट्स, कक्षा आठ गणित की कार्यपुस्तिका में कार्यपत्रक नंबर चार को आज अपन हल करने वाले हैं। तो इसके अंदर आपको आज सीखने को मिलेगा चार अंकों तक की संख्याओं के जोड़ और घटाव की समझ बना पाना। सबसे पहले आपको गणित की कक्षा आठ, सात, छः, पाँच, चार सभी कक्षाओं की जो गणित की कार्यपुस्तिका है, हिंदी की, अंग्रेजी की, वो हल करते हुए आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। तो आप Anil classes चैनल जिसको देख रहे हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रत्येक कार्य पत्रिका को हल करते हुए हम लेकर के आएंगे। चलिए यहाँ पर सवाल दिया गया है, हल करते हुए खाली जगह में सही संख्या, यानी यहाँ पर ये जोड़ है जो करनी है। सबसे पहले आपको दिख रहा है इकाई में चार और सात को जोड़ा है तो सात और चार होते हैं ग्यारह, ग्यारह का यहाँ एक लगेगा, यहाँ हासिल की एक है वो लग जाएगी दहाई के ऊपर। फिर यहाँ दहाई वाले जुड़ेंगे, आठ और एक हासिल हो गई नौ। अब नौ के अंदर कितने जुड़ेंगे, नीचे तीन आए, तीन का मतलब यहाँ तेरह है, आप समझ सकते हैं कि ये दो अंकों वाली कोई संख्या है तो तेरह है, मतलब नौ के अंदर चार और जोड़ेंगे तो यहाँ कोष्टक में चार आ जाएंगे, नौ और चार तेरह का तीन, फिर हासिल की एक लग जाएगी सैकड़ा के ऊपर। सात और छः सैकड़ा दिए हुए हैं, तेरह और एक हासिल जुड़ेगी चौदह का चार हासिल की यहाँ पर एक और जुड़ जाएगी हज़ार के ऊपर। तीन और दो पाँच और एक ये हासिल जुड़ेगी तो यहाँ पर आपके छः खाली कॉलम में आ जाएगा। तो इस तरह से आपको ये सारे कॉलम हैं वो भरने हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं चार और सात ग्यारह का एक हासिल की एक, फिर यहाँ पर भी तीन है मतलब तेरह है तो छः छः यहाँ पर भर देंगे, या आप चाहें तो अन्य संख्याएं भर सकते हैं, जैसे पाँच और सात भर दीजिए, बारह और एक हासिल जोड़ेंगे तेरह, क्योंकि दोनों ही खाली है तो आप यहाँ पर कोई अलग अलग संख्याएं, लेकिन इनका योग है वो टोटल तेरह आना चाहिए, जिसमें से एक हासिल है, यानी यहाँ आप जो संख्याएं लिखें उसका जोड़ बारह होना चाहिए। फिर यहाँ पर आगे जैसे एक और हासिल लग जाएगी तो एक हासिल और चार पाँच हो गए। अब यहाँ पर चौदह करने, नीचे चार लिखा हुआ मतलब चौदह है तो पाँच लिखे हुए ही हैं ऊपर जोड़ में पाँच हो गए तो नौ यहाँ पर आप भर देंगे, और यहाँ पर आप छः और दो आठ और एक हासिल वाला टोटल नौ है वो भर देंगे। इस तरह से यहाँ इस कॉलम को भी भरना है। सात चार ग्यारह का एक आएगा, आठ के अंदर चार जुड़ेंगे, एक हासिल और था तो यहाँ पर चार आ जाएगा, यहाँ पर जीरो और एक आपको भरना है और यहाँ पर छः आपको भरना है। इस तरह से कुछ जो इसके अंदर छाननी है वो बाकी की भी दी हुई है। यहाँ पर ये जोड़ की है, एक और जोड़ की देख लेते हैं, दो पाँच सात हो गए, नौ और तीन बारह मैंने लिख दिए हैं यहाँ पर। आप यहाँ चाहे तो आठ और चार भी भर सकते हैं, सात और पाँच भी भर सकते हैं, कोई भी संख्याएं भरो, लेकिन यहाँ पर टोटल योग बारह होना चाहिए, जिसकी एक हासिल यहाँ पर लग जाएगी। फिर नौ दो ग्यारह एक हासिल का बारह, हासिल की एक और लग जाएगी यहाँ पर, पाँच दो सात और एक आठ आ जाएगा। इस तरह से यहाँ पर बाकी वाला जो पैटर्न है वो दिया हुआ है। दो में से आठ नहीं घट सकते तो यहाँ से उधार लेंगे तो बारह में से आठ गए, पीछे रहे चार, यहाँ पर एक कम हो गया। तो इस तरह से यहाँ पर यदि अपन उधार लेंगे तो सात घटाने हैं और पीछे दो रहने चाहिए, यानी यहाँ पर कितने हो सकते हैं उसको अपन देखेंगे। तो यहाँ से उधार ले लेंगे तो यहाँ जीरो है मतलब दस है, एक उधार पहले ही ले लिया था इधर तो पीछे रह गए नौ।
तो इस तरह से यहाँ नौ में से सात घटेंगे तो दो आ जाएंगे। फिर यहाँ पर पीछे आप देख रहे हैं चार मैंने लिखा है तो यहाँ एक उधार ले चुके हैं, मतलब तीन ही है। यहाँ एक लेंगे तो हो जाता है तेरह, और तेरह के अंदर से छः घटेंगे तो पीछे सात बचेंगे। तो इस तरह से आठ में से पाँच घटेंगे तो पीछे दो बचेंगे। ऐसे ही अगली बाकी भी आपको यहाँ पर करनी है और यहाँ सात सात आपके आएगा। अगला है दूसरे में हल कीजिए। यहाँ पर भी आपको उधार लेकर के कैसे बाकी करनी है सिखाया हुआ है। पाँच में से तीन घटे तो पीछे रह गए दो। फिर यहाँ पर तेरह यानी तीन थे, लेकिन यहाँ पर तीन में से सात नहीं जा रहा है तो उधार लिए हैं। तेरह में से सात गए, पीछे रह गए छः। और यहाँ पर सात थे, यहाँ सात थे, यहाँ पर एक उधार ले लिया तो पीछे छः रहे, और छः में से आठ नहीं जाते तो यहाँ से उधार लेंगे तो सोलह में से आठ गए, पीछे यहाँ पर आठ बचे, और पाँच में से दो गए, पीछे तीन बचे। इस तरह से आपको इन सभी वाक्यों को है वो कर लेना है। आप समझ गए होंगे कि हमें सवाल कैसे हल करना है। इस तरह से ये इनके आंसर आएंगे, मैंने आपको दिखा रखे हैं। यहाँ तीसरे के अंदर भी जोड़ है, आप देख सकते हैं, सिंपल सीधी दो और छः आठ बिना हासिल वाली है, चार पाँच नौ, नौ और जीरो नौ, दो और एक तीन, यहाँ पर एक नौ दस का जीरो है तो हासिल की एक लग गई, तीन दो पाँच और एक हासिल हो गई छः, चार और छः दस का जीरो है तो हासिल की एक लग जाएगी, सात और एक आठ और एक नौ। इस तरह से आपको भरना है। पाँच छः ग्यारह का एक है, हासिल की एक लगी, सात चार ग्यारह और एक बारह का दो है, हासिल की एक और लग गई, जीरो है एक हासिल और एक ये जुड़ गए दो, और छः और तीन हो गए नौ। इस तरह से आपको यहाँ पर भी आंसर देखने को मिल जाएगा। यहाँ बाकी वाले आंसर है जो आप चारों ही देख सकते हैं, आपको मिलान करने की कोशिश करनी है और इस तरह से इनका आंसर आएगा। अगला है जोड़ कीजिए, इस तरह की जोड़ आ जाए तो आप ऐसे लिख करके कर सकते हैं। नौ सौ सात में आठ हज़ार सात सौ पच्चीस जोड़ने हैं। आप चाहें तो इसको ऐसे ऊपर लिख सकते हैं आठ हज़ार सात सौ पच्चीस और नीचे लिख सकते हैं नौ सौ सात और फिर दोनों को जोड़ सकते हैं। पाँच सात बारह का दो हासिल की एक, दो और एक तीन, सात और नौ सोलह का छः हासिल की एक और नौ, यानी आंसर वही आना है नौ हज़ार छः सौ बत्तीस। तो इस तरह से आपको इन सभी जोड़ को करना है। मैंने यहाँ पर करके दिखाई है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं से का मतलब घटाव करना है, बाकी है तो आप इस तरह से बड़ी संख्या के नीचे छोटी संख्या लिख करके और घटाव कर सकते हैं। ये तीनों ही मैंने यहाँ पर बाकी भी आपके कर रखी है। तो शॉर्ट एंड स्वीट आप अच्छे से समझ गए होंगे कि इस कार्यपत्रक को कैसे हल करना है। कक्षा छः और सात के कार्यपत्रक है वो भी नेक्स्ट क्लास में आपको देखने को मिलेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।